देखो, काफ़ी सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो ये पूछते हैं कि सर nios का और cbse का जो सिलेबस है वो सेम होता है कि अलग होता है, तो इस पर हम इस वीडियो में बात करेंगे। और सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि देखो, अगर आप cbse से अपनी पढ़ाई कर रहे थे, किसी रीज़न से एक सब्जेक्ट में या दो सब्जेक्ट में आप रह गए हो, क्वालिफाई नहीं कर पाए हो 10वीं क्लास या 12वीं क्लास, तो उस केस में अभी nios ने आप लोग को अपॉर्चुनिटी दे रखा है कि स्ट्रीम 2 में आप लोग एडमिशन लेकर अपना जो भी 10वीं क्लास है उसे क्लियर कर सकते हो इसी साल अक्टूबर नवंबर 2023 में, या 12वीं क्लास में अगर रह गए हो तो 12वीं क्लास आप लोग इसी साल अक्टूबर नवंबर 2023 में एग्ज़ाम देकर क्वालिफाई कर सकते हो। तो अगर आपको देखो एडमिशन लेना है, जितने भी cbse के स्टूडेंट्स हैं जो nios में एडमिशन लेने की सोच रहे हैं, अगर आपको एडमिशन लेना है तो 31 जुलाई से पहले पहले लेना होगा, क्योंकि स्ट्रीम 2 की जो लास्ट डेट है वो 31 जुलाई है। 31 जुलाई के बाद स्ट्रीम 2 का जो एडमिशन है वो क्लोज हो जाएगा, क्योंकि एग्ज़ाम भी आप लोग के अक्टूबर नवंबर 2023 में ही होने हैं। ठीक है, अब देखो गाइडेंस के लिए मेरा चैनल आप लोग को आप लोग के लिए है। इस पर आपको जो भी आपको दिक्कत आएगी, जैसे कि अभी पूछ रहे थे आप लोग कि आप लोग का syllabus N C R T और एन सी आर टी कह रहा हूँ, आप लोग का cbse का और एन सी ये nios का सेम होता है कि अलग होता है। तो देखो cbse का जो सिलेबस होता है ना वो एन सी आर टी बेस्ड होता है। अब आपने देखो cbse से अपनी पढ़ाई करी है तो आपको पता होगा कि एन सी आर टी के अलावा भी काफ़ी सारी हेल्प बुक आती है, ठीक है, cbse की, ठीक है। और कहने का मतलब ये है कि cbse का जो मतलब सिलेबस होता है ना वो ज़्यादा होता है, क्योंकि वहाँ पर आप देखोगे तो रेगुलर बेस पे आप लोग की क्लासेस लगती है, रेगुलर पढ़ाई होती है और वहाँ पर टर्म चलता है, ठीक है, टर्म चलता है, term first, second, third, fourth, इस तरीके से टर्म चलता है। और आप लोग का उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पे टेस्टेज होते हैं cbse में। और आप लोग की यहाँ पर काफ़ी सारे यहाँ पे ये आप लोग को देखोगे तो एग्ज़ाम भी आपके दो होते हैं, प्री बोर्ड एग्ज़ाम होता है, बोर्ड एग्ज़ाम होता है। इस तरीके से कहोगे ना तो जो cbse के जो स्टूडेंट्स होते हैं उनका सिलेबस जो होता है काफ़ी ज़्यादा होता है। और अगर आप देखो cbse से पढ़ के आए हो ना तो मैं आपको गारंटी देता हूँ कि आप लोग को nios में पास होने में कोई भी दिक्कत नहीं आएगा। पूछोगे क्यों? तो देखो nios का जो सिलेबस, सिलेबस है ना वो बिल्कुल शॉर्ट है, 10वीं क्लास का भी और 12वीं क्लास का भी। शॉर्ट का मतलब ये है कि nios का सिलेबस थोड़ा सा है, ठीक है, अकॉर्डिंग टू cbse के सिलेबस से। मैंने आपको अभी बताया कि जो cbse का सिलेबस होता है ना वो लेंथी होता है, ज़्यादा होता है। और अगर आपने देखो ज़्यादा वाले सिलेबस को पढ़े हो, ठीक है, तो उस चीज़ का आपको एक्सपीरियंस भी होगा, ठीक है। और अभी आप nios में एडमिशन लोगे तो आप लोग को यहाँ पर ज़्यादा दिक्कत नहीं होगा, क्योंकि ऑलरेडी आपने बहुत मेहनत कर रखा होगा अगर आपने cbse से पढ़ाई करे हो तो, ठीक है। cbse के स्टूडेंट्स काफ़ी ज़्यादा मेहनत करते हैं, क्यों? क्योंकि उनको रेगुलर बेस पे स्कूल जाना होता है, रेगुलर बेस पे उनको पढ़ाई करनी होती है, रेगुलर बेस पे उनको टेस्टेज वगैरह देने होते हैं, दो दो एग्ज़ाम उनको देने होते हैं, प्री बोर्ड हो गया, और बोर्ड हो गया, इस तरीके की फेसेस से वो गुजर चुके होते हैं। तो nios में आपको कोई दिक्कत नहीं होगा, आपको पास होने में इस चीज़ की तो गारंटी है यहाँ पे, ठीक है। यानी कि अगर आप देखो nios में एडमिशन अभी लोगे तो आप आराम से अपना क्वालिफाई कर जाओगे इसी साल, ठीक है। इसी साल यानी कि अक्टूबर नवंबर 2023 में ही आपका एग्ज़ाम हो जाएगा, अगर आप cbse के फेल स्टूडेंट्स हो 10वीं क्लास के और 12वीं क्लास के। तो बस आपको एडमिशन लेने के लिए क्या करना होगा, तो एडमिशन लेने के लिए आपको अगर मुझसे करवाना है तो आपको मुझसे कांटेक्ट करना होगा। बाकी मैंने एडमिशन डिटेल वाली वीडियो बना रखी है, उस वीडियो को देखकर भी आप लोग एडमिशन ले सकते हो स्ट्रीम 2 में, ठीक है। स्ट्रीम 2 में आप लोग आराम से एडमिशन ले सकते हो। कोई दिक्कत आएगा तो उसके लिए आप लोग के लिए मैंने ये चैनल खोल रखा है। बाकी मुझसे अगर एडमिशन करवाना चाहो तो मुझसे एडमिशन करवा सकते हो, ठीक है। उस केस में आपको इंस्टाग्राम पे पहले आना होगा, उसके बाद मैं आपको व्हाट्सअप नंबर दूंगा, फिर व्हाट्सअप पे आप लोग डॉक्यूमेंट वगैरह भेजोगे, उसके बाद आपका मैं एडमिशन कर दूंगा। और आपको अगर मुझसे एडमिशन लोगे तो जो भी दिक्कतें आएगी आपको, जैसे कि आप लोग का सिलेबस समझ में नहीं आ रहा है या कुछ नोट्स वगैरह चाहिए, टीएमए हो गया, पीडीएफ हो गया, कुछ भी आपको चाहिए होगा तो वो सब चीज़ें मैं प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है। तो इसके लिए आपको मुझसे कॉन्टैक्ट करना होगा। बाकी देखो सिलेबस की बात करें तो मैंने आपको उदाहरण के तौर पे समझा दिया है कि cbse का जो सिलेबस होता है ना वो काफ़ी ज़्यादा लेंथी होता है। क्यों होता है ये भी बताया है, क्योंकि रेगुलर बेस पे क्लासेस चलती है, रेगुलर बेस पे टेस्ट, टेस्टेस होते हैं, टेस्ट होते हैं, ठीक है। और उसके बाद प्री बोर्ड हो गया, फिर बोर्ड हो गया, इन सब चीज़ों को लेकर देखें तो इनका सिलेबस जो होता है काफ़ी ज़्यादा लेंथी होता है, बहुत ज़्यादा होता है। लेकिन nios का सिलेबस होता है बिल्कुल शॉर्ट। कैसे? सिर्फ संडे संडे क्लासेस लगेगी, ठीक है, वो भी आपकी मर्जी है, जाओ ना जाओ, ठीक है। और आप लोग की एग्ज़ाम सिर्फ एक ही बार होगा, ठीक है। यहाँ पर ये नहीं होगा कि प्री बोर्ड होगा पहले फिर आपका बोर्ड होगा, ऐसा नहीं है। ऐसा भी नहीं है कि आप लोग का टेस्ट सेट बहुत सारे, टेस्ट बहुत सारे लिए जाएंगे, ठीक है। कहेंगे आपसे टीचर कोई ऐसा कहेगा कि, कि आप इस सब्जेक्ट का टेस्ट दो, आज टेस्ट देना है, सरप्राइज टेस्ट जो होता है cbse में, वैसा नहीं होगा। आपको देखो सिर्फ एक बार एग्ज़ाम देना होगा, वो होगा आप लोग का अक्टूबर नवंबर 2023 सेशन में, अगर आप एडमिशन अभी ले लेते हो 31 जुलाई से पहले पहले तो, ठीक है। अगर आप 31 जुलाई से पहले पहले एडमिशन ले लेते हो तो उस केस में आप लोग को सिर्फ आपको अपना एग्ज़ाम देना होगा अक्टूबर नवंबर 2023 में। प्रेशर बिल्कुल भी नहीं है यहाँ पे nios में, ठीक है। अपने अकॉर्डिंग अपनी मर्जी से अपनी पढ़ाई कर सकते हो, ठीक है, जितना भी पढ़ना है। ऐसा नहीं है, देखो cbse में क्या होता है ना कि बहुत ज़्यादा बच्चों पे प्रेशर डाला जाता है, ठीक है। अब वो नोटबुक के लिए हो या फिर आपके टेस्ट के लिए हो, कम नंबर होता है तो भी सुनाते हैं। यहाँ पे कुछ ऐसा नहीं है, आप कॉपी नहीं बनाओगे तो भी चलेगा, आप क्लासेस नहीं लोगे तो भी चलेगा, आप अपनी टेस्ट वगैरह नहीं दोगे तो भी चलेगा, ठीक है। और यहाँ पर आप देखो तो यहाँ पर कोई एग्ज़ाम वगैरह नहीं होता है, प्री बोर्ड एग्ज़ाम नहीं होता इस तरीके का। फाइनल एग्ज़ाम होता है जो कि आप लोग का एक ही बार होता है, ठीक है। टीएमए भी आपका एक ही बार होगा जिसे आप असाइनमेंट कहते हो, ठीक है। प्रैक्टिकल एग्ज़ाम होना होगा तो वो भी आपका एक ही बार होगा। तो देखो स्ट्रीम 2 में अगर आपको एडमिशन लेना है तो 31 जुलाई से पहले पहले आपको लेना होगा, इस चीज़ को ध्यान रखना। सिलेबस बिल्कुल छोटा है, यानी कि यहाँ पर सिलेबस जो है nios का छोटा है, आप लोग को कोई दिक्कत नहीं आएगा।
यहाँ पर यानी कि सिलेबस जो है nios का बिल्कुल छोटा है, कोई भी दिक्कत नहीं आएगा। अगर आप cbse के स्टूडेंट्स हो ना तो आपको nios के सिलेबस को पढ़ने में, आपको समझने में कोई दिक्कत नहीं आएगा, क्योंकि ऑलरेडी आप एक प्रेशर से गुजर चुके हो। यहाँ पर आपको उस तरीके की प्रेशर देखने को नहीं मिलेगा। तो आप लोग देखो एडमिशन लेना है तो एडमिशन ले लो। फीस वगैरह अगर आपको जाननी है तो उस केस में आपको वीडियो देखना पड़ेगा, क्योंकि वीडियो मैंने बता रखा है कि फ़ीस कितना लगता है, ठीक है। बाकी मुझसे अगर कांटेक्ट करना है पर्सनली तो इंस्टाग्राम पे कांटेक्ट कर सकते हो। मिलेंगे अगले वीडियो में इसी तरीके से। बाकी सिलेबस बिल्कुल छोटा है भाई, गारंटीड आप पास हो जाओगे अगर आप cbse के स्टूडेंट्स हो तो, ठीक है। मिलेंगे अगले वीडियो में।